जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Pramod sir Varanasi में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं uttar pradesh का संक्षिप्त परिचय है इसके विषय में, और इसके पहले तीन वीडियो यूपी स्पेशल की आ चुकी है, अगर आपने उसको नहीं देखा, क्योंकि सबसे बेसिक पार्ट है। बेसिक पार्ट का मीन्स लाइक एज आपके जो हेडक्वार्टर हो गए, यूपी के ज़िले हो गए, यूपी के मुख्यालय हो गए, सभी को मैंने ट्रिक से कवर कराया है। अगर आपने नहीं देखा है, इसका हमने अलग से प्लेलिस्ट क्रिएट कर दिया है, वहाँ से जाकर आप वन बाई वन देख सकते हैं। बहुत ही बेनिफिट आपके लिए हो सकता है, क्योंकि एग्जाम में यहाँ से एक नंबर आते हैं। आज का नेक्स्ट क्लास है, यानी क्लास नंबर फोर है, इसमें uttar pradesh के संक्षिप्त परिचय के बारे में यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। सभी फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसको एक एक क्वेश्चन रट लीजिएगा, एग्जाम में यहाँ से निश्चित रूप से डेफिनेटली बेनिफिट होने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। तो यहाँ पर अगर चैनल पर सबसे पहले विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर Junior Assistant की तैयारी बिल्कुल टॉपिक वाइज करवाई जा रही है। तो चलिए यहाँ पर हम जो यूपी से बार बार क्वेश्चन रिपीट किए गए हैं, भौगोलिक परिचय से, संक्षिप्त परिचय से, सभी क्वेश्चन को एक साथ समाहित किए हैं, कलेक्शन है, एक एक क्वेश्चन रट लीजिएगा, एग्जाम में आपको बेनिफिट करेगा। चलिए सबसे पहला प्रश्न है कि uttar pradesh का क्षेत्रफल कितना है। uttar pradesh का क्षेत्रफल दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है। सही उत्तर क्या होगा? दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर, यानी यूपी का जो क्षेत्रफल है। यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है। अगला फैक्ट है कि भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है। तो भारत का कुल क्षेत्रफल, जैसे यूपी की बात करें तो यूपी का दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है, वहीं भारत की बात करें तो बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। ये पूरे भारत का क्षेत्रफल है। अब देखिए यहाँ से क्वेश्चन जो पूछा गया यूपी ट्रिपल एस सी में कि uttar pradesh का क्षेत्रफल संपूर्ण भारत के क्षेत्रफल का कितना परसेंट है, तो seven point three three percent है। कितना है? Seven point three three percent. इस फैक्ट को याद रखिएगा, यह क्वेश्चन तो डायरेक्टली पूछा जाता है। अगला हमने सेगमेंट रखा है यहाँ पर क्षेत्रफल की दृष्टि से uttar pradesh का भारत में उत्तर प्रदेश का भारत में स्थान। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से uttar pradesh का भारत में स्थान चौथा है। इसके पहले तीन राज्य कौन कौन से हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से जो सबसे आगे हैं, शीर्ष पे हैं, उसका क्रम भी देख लीजिए। क्रम में कभी कभी लगाने को दे देता है तो याद रहना चाहिए, तभी जाके आप लगा सकते हैं। सबसे पहले राजस्थान है, उसके बाद मध्य प्रदेश है, फिर महाराष्ट्र है, then Uttar Pradesh है। यानी राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, फिर यूपी, ये आपके जिले हैं जो कि यूपी से क्षेत्रफल की दृष्टि से बड़े हैं। और यूपी चौथे स्थान पर, पहले पे राजस्थान और चौथे पे uttar pradesh. ये दो फैक्ट्स आपको याद रखना है। चलिए अगला सेगमेंट है कि uttar pradesh के भौगोलिक दृष्टिकोण से स्थिति क्या है। यानी भौगोलिक दृष्टि की बात करें तो जियोग्राफिकल सिचुएशन जो है, जियोग्राफिकल व्यू जो है आपका यहाँ पर uttar pradesh के स्थान के बारे में पूछ रहा है। तो कैसे पूछता है, जैसे यहाँ पर देखिए यहाँ पर ईस्ट होता है, यहाँ पर वेस्ट होता है, यहाँ पर नॉर्थ, यहाँ पर साउथ। अब सबसे पूर्वी जिला हमने वहाँ से ट्रिक से याद करवाया था। सबसे पूर्वी जिला कौन सा होता है? बलिया। सबसे पश्चिमी कौन सा है? यहाँ पर शामली। सबसे उत्तर में कौन सा? सहारनपुर। सबसे दक्षिण में सोनभद्र है। वही यहाँ पर हमने रखा है। सबसे पूर्वी जिला बलिया है, सबसे पश्चिमी जिला शामली है, सबसे उत्तरी जिला सहारनपुर, सबसे दक्षिणी जिला सोनभद्र है। ये आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तर प्रदेश संबंधित अन्य तथ्य। अब कौन कौन से अन्य तथ्य हैं जो कि सभी का कलेक्शन है। देखिए, उत्तर प्रदेश न्यायालय प्रयागराज, उत्तर प्रदेश न्यायालय कहाँ पर है? प्रयागराज में है, ठीक है। यानी उत्तर प्रदेश का हाई कोर्ट कहाँ पर है? प्रयागराज में है। लेकिन खंडपीठ की बात करें तो खंडपीठ कहाँ पर है? लखनऊ में। यह क्वेश्चन दो तरीके से पूछा जाता है। उत्तर प्रदेश में उच्चतम न्यायालय इलाहाबाद हाई कोर्ट है, लेकिन इसकी खंडपीठ कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश के किस जिले में? आपको बताना है कहाँ पर स्थित है, लखनऊ में स्थित है। अगला फैक्ट्स है, अगला क्वेश्चन है कि उच्चतम न्यायालय की स्थापना कब हुई? यह क्वेश्चन दो तीन बार पूछा जा चुका है। तो 17 मार्च अठारह को हाई कोर्ट की स्थापना हुई, ठीक है। इलाहाबाद हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई? 17 मार्च अठारह को इलाहाबाद हाई कोर्ट की स्थापना हुई। इसको आंख बंद करके पहले एक बार देख लीजिए, फिर उसके बाद इसको मनन करिए, चिंतन करिए, आंख बंद करिए, वीडियो चलने दीजिए, और उसके बाद आप इसको आपके दिमाग में पूरी तरह से सेट होता चला जाएगा, ठीक है। इसको एक से दो बार देख लेंगे तो यहाँ से निश्चित रूप से जो संक्षिप्त परिशिष्ट क्वेश्चन बनते हैं आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, क्योंकि सभी क्वेश्चन ओरिएंटेड हैं, सभी क्वेश्चन फैक्चुअल लिए गए हैं जो बार बार पूछे जाते हैं। अब उत्तर प्रदेश के एनसीआर में शामिल कितने जिले हैं, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा। तो उत्तर प्रदेश के एनसीआर में कुल आठ जिले शामिल हैं। कौन कौन से हैं आपके? मेरठ है, गाजियाबाद है, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, बागपत, हापुड़, शामली, मुजफ्फरनगर है। अब इसको हमने एक ट्रिक बनाया है, तो ठीक है, एक अलग से वीडियो हम बना देंगे जो कि यहाँ से जिले याद हो जाएं, क्योंकि यहाँ से मोस्टली कंफ्यूजन होता है, क्योंकि बोल देगा एनसीआर में शामिल कौन सा जिला नहीं है। तो ऐसे आप याद रखिए कि मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, बागपत, हापुड़, शामली, मुजफ्फरनगर, ये सभी एनसीआर में शामिल हैं। राज्य विधान सभा कैसी है? तो उत्तर प्रदेश की जो राज्य विधानसभा है एक ऐसी है द्विसदनात्मक है। कैसी है? द्विसदनात्मक है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट बात करें यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या की बात करें तो विधानसभा सीटों की संख्या 403 है और इसका वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद 170 में किया गया है। याद रखिएगा यह क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पूछेगा विधानसभा सीटों का वर्णन, उत्तर प्रदेश की विधानसभा सीटों का वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है? तो आपको बताना है कि अनुच्छेद 170 में किया गया है। और विधान परिषद की संख्या की बात करें तो उत्तर प्रदेश में विधान परिषद सदस्यों की संख्या 100 है और इसका वर्णन अनुच्छेद 171 में किया गया है, 171 में किया गया, 171 में किया गया है। कैसे याद रखें, कोई कंफ्यूजन ना हो। अब विधानसभा सीटों की संख्या 403 है और विधान परिषद सदस्यों की संख्या सौ है। ऐसे याद रखिए कि जहाँ ज़्यादा है सदस्यों की संख्या है अनुच्छेद वहाँ पर कम है, और जहाँ कम अनुच्छेद कम सदस्यों की संख्या वहाँ अनुच्छेद ज़्यादा है। ऐसे सत्तर इकहत्तर याद रहेगा। विधानसभा सीटों की संख्या 403 है और इसका वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद 170 में। विधान परिषद सदस्यों की संख्या कितनी है? सौ है। यहाँ पर किस अनुच्छेद में वर्णन किया गया? अनुच्छेद 171 में किया गया है। अगला फैक्ट देखिए, यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जिला कौन सा है? तो आपका प्रयागराज है। कितनी सीटें हैं? टोटल बारह सीटें हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। सबसे कम विधानसभा सीटों वाले जिले कौन कौन से हैं? तो एक तो आपका श्रावस्ती हो गया, दूसरा महोबा और तीसरा चित्रकूट। यानी यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या दो दो है, ठीक है। सबसे अधिक प्रयागराज में बारह सीटें हैं, सबसे कम विधानसभा सीटों की संख्या श्रावस्ती, महोबा, चित्रकूट में है, यानी यहाँ पर दो दो सीटें केवल हैं, इसलिए यह क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है अपने आप में। लोकसभा सीटों की संख्या की बात करें तो लोकसभा सीटों की संख्या अस्सी है। अब यहाँ पर सत्रह सीट केवल और केवल एससी की है, इसलिए यह क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला यह फैक्ट याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? अस्सी है। यहाँ से तीन फैक्ट्स आपको याद रखना है। क्या क्या फैक्ट्स याद रखना है? उत्तर प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? अस्सी है। विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है? विधानसभा की चार सौ तीन है। और विधान परिषद की सदस्यों की संख्या की बात करें तो सौ है, ठीक है। ये तीन फैक्ट्स आप याद रखिए कि यहाँ से क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। अगला देखिए, यहाँ पर राज्यसभा सीटों की संख्या की बात करें, राज्यसभा सीटों की संख्या इकतीस हो जाएगी, ठीक है। तो हमने एक साथ सभी फैक्ट्स को बता दिया है कि विधान परिषद, विधानसभा, विधान लोकसभा, राज्यसभा, इनकी सीटों की संख्या, इनका अनुच्छेद किस अनुच्छेद में वर्णन किया गया है, तो एक एक फैक्ट्स याद रखिएगा। अगला सेगमेंट है कि विधान परिषद का गठन किस अनुच्छेद के तहत, यहाँ विधान परिषद गठन किस वर्ष किया गया, तो विधान परिषद गठन उन्नीस सौ सैंतीस में किया गया। अब देखिए विधान परिषद विधान परिषद गठन उन्नीस सौ सैंतीस में किया गया। इसमें उत्तर प्रदेश, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, कर्नाटक, इन राज्यों में विधान परिषद स्थापित है। तो पूछेगा क्वेश्चन कि विधान परिषद कितने राज्यों में स्थापित है, तो आपके एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, यानी छह राज्यों में विधान परिषद स्थापित है। याद रखिए, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसका ट्रिक भी है कि अब तुम करना, क्या है? अब तुम करना। अब देखिए, अब से आंध्र प्रदेश हो जाएगा, ए आपका हो गया, बी से बिहार हो जाएगा, टी से क्या हो जाएगा, टी से तेलंगाना हो जाएगा, यू से आपका उत्तर प्रदेश हो जाएगा, यम से क्या हो जाएगा, यम से महाराष्ट्र हो जाएगा, करना से कर्नाटक। तो ऐसे आप याद रखिएगा, ये ट्रिक है। क्या है, ये ट्रिक है, अब तुम करना, यानी ये आपका ट्रिक कंप्लीट हो गया। अगर इसको आप याद रखेंगे तो आपको कोई भी गड़बड़ी नहीं होने वाली, कोई भी दिक्कत, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। बस याद रखिएगा, अब तुम करना। विधान परिषद जो है कितने राज्यों में है, कुल छह राज्यों में। कौन कौन से राज्य हैं, अब तुम करना, यानी आंध्र प्रदेश, बिहार, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटक। चलिए अगला फैक्ट्स है कि उत्तर प्रदेश में अब तक राष्ट्रपति शासन कुल कितनी बार लगा है, तो यूपी में अभी तक राष्ट्रपति शासन कुल दस बार लगा है। कितनी बार, दस बार लगा है। चलिए राज्य में नगरी सिटी, रा, राज्य में योजनाबद्ध नगर सिटी कितने हैं, तो यहाँ पर देख लीजिए, एक तो आपका नोएडा है, दूसरा ग्रेटर नोएडा है और तीसरा न्यू कानपुर है। तो अगर पूछे क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश में योजनाबद्ध नगर सिटी कितने हैं, तो आपको बताना है तीन है। कौन कौन से, नोएडा है, ग्रेटर नोएडा है और न्यू कानपुर है। ये तीन आपके योजनाबद्ध नगर सिटी हैं। आशा करता हूँ यहाँ से कुछ आपको नई जानकारी मिल रही होगी। वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करिए। और यहाँ पर बिल्कुल टॉपिक वाइज, बिल्कुल टॉपिक वाइज सभी चीज़ों की तैयारी करवाई जा रही है। सबसे पहले यहाँ पर यूपी UP जीके और कंप्यूटर हम कवर करवा रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, मतदाताओं की दृष्टि से उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र कौन सा है? गाजियाबाद विधानसभा क्षेत्र का साहिबाबाद जो है, यह मतदाताओं की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र है गाजियाबाद विधानसभा क्षेत्र का साहिबाबाद जो है। अगला यहाँ पर देखिए राज्य केंद्र शासित प्रदेश, यानी यहाँ पर आपका इस वीडियो से कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए अगला फैक्ट है राज्य केंद्र शासित प्रदेश देश से संबंधित उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती जिले। अब देखिए जो नेपाल से लगे हुए जिले कौन कौन से हैं, नेपाल से जिले कौन कौन से लगे हुए हैं तो एक बार देख लीजिए। पीलीभीत है, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, महाराजनगर, ये सभी आपके नेपाल से लगे हुए हैं। इसका हमने ट्रिक एक बनाया था, ठीक है। ट्रिक क्या है याद रखिएगा। सिद्धार्थ महाराज ने सिद्धार्थ महाराज ने बलराम को सस्ती खीर पिलाई और वह बहरे हो गए। बस, तो सिद्धार्थ महाराज ने बलराम को सस्ती खीर पिलाई और वह बहरे हो गए। महाराज से महाराजगंज, सिद्धार्थ सिद्धार्थनगर, महाराज सिद्धार्थ ने बलराम को बलरामपुर, सस्ती सस्ती से श्रावस्ती, सस्ती खीर पिलाई, खीर से लखीमपुर खीरी, पिलाई से पीलीभीत और वह बहरे हो गए, बहरे से बहराइच। तो ये आपके नेपाल के साथ सीमा साझा करने वाले उत्तर प्रदेश के जिले हैं। चलिए हिमाचल प्रदेश से कौन सा जिला साझा करता है? हिमाचल प्रदेश से सहारनपुर जिला लगा हुआ है, इंपॉर्टेंट है। सहारनपुर कहाँ है? सबसे उत्तरी जिला है।
अन्य अन्य राज्यों और उत्तर प्रदेश की सीमा साझा करने वाले जिले कौन कौन से हैं? देखिए, राजस्थान के उत्तर प्रदेश से सीमा साझा करने वाले जिले कौन से हैं? तो यहाँ पर भरतपुर और धौलपुर। उत्तराखंड की बात करें, उत्तराखंड के उत्तर प्रदेश से सीमा साझा करने वाले जिले कौन कौन से हैं? हरिद्वार है, नैनीताल है, देहरादून है, उधम उधम सिंह नगर है और पौड़ी है। ये यहाँ से उत्तराखंड से उत्तराखंड के उत्तर प्रदेश से सीमा साझा करने वाले जिले हैं। ये सभी जिले जो है उत्तर प्रदेश से सीमा साझा करते हैं। हरियाणा के उत्तर प्रदेश से सीमा साझा करने वाले जिले कौन से हैं? अब देखिए, यमुनानगर, सोनीपत, पानीपत, फरीदाबाद, नूह मेवात, पलवल, करनाल, ये सभी आपके हरियाणा से उत्तर प्रदेश की सीमा साझा करने वाले जिले हैं। मध्य प्रदेश के उत्तर प्रदेश से सीमा साझा करने वाले जिले बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, सभी फैक्ट्स को याद रखिएगा। बहुत ही अच्छे से हमने यहाँ पर कलेक्शन किया है। भिंड है, मुरैना है, दतिया है, अशोकनगर है, टी, टीकमगढ़ है और निवाड़ी है, सतना है, छतरपुर है, रीवा है, सिंगरौली है, शिवपुरी और पन्ना, ये सभी आपके मध्य प्रदेश से लगे हुए हैं। मध्य प्रदेश के जो जिले हैं जो कि उत्तर प्रदेश से सीमा साझा करते हैं। छत्तीसगढ़ के उत्तर प्रदेश से सीमा साझा करने वाले जिले कौन से हैं? केवल एक जिला है जो कि बलरामपुर है, यानी बलरामपुर जिला जो कि उत्तर प्रदेश का है, ये आपके छत्तीसगढ़ से सीमा साझा करता है। चलिए आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि बलरामपुर किस मंडल में आता है, क्योंकि मंडल हमने ट्रिक से कवर करवा दिया है, ठीक है। तो बलरामपुर बताइए किस मंडल में आता है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि झारखंड का उत्तर प्रदेश से सीमा साझा करने वाला जिला, तो ये आपका गढ़वा है। तो झारखंड का एक गढ़वा जिला है जो कि उत्तर प्रदेश से सीमा साझा करता है। अगला देखिए क्वेश्चन है कि बिहार के उत्तर प्रदेश से सीमा साझा करने वाले जिले कौन से हैं? पश्चिमी चंपारण है, गोपालगंज है, सारण है, भोजपुर है, सिवान है, और बक्सर है, कैमूर है और रोहतास है। हिमाचल प्रदेश के उत्तर प्रदेश से सीमा साझा करने वाले जिले एक हैं, कौन कौन से? सिरमौर। कौन से? सिरमौर है। चलिए अगला नोट देखिए, ललितपुर तीनों तीनों ओर से मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है। ये आप क्वेश्चन याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है कि ललितपुर मध्य प्रदेश से, ललितपुर तीन ओर से मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए, सोनभद्र चार राज्यों बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश से सीमा साझा करता है। सपोज that ये आपका सोनभद्र है, ठीक है, सोनभद्र है, ये आपका चार राज्यों को टच करता है। तो पहला तो बिहार हो गया, क्या है? बिहार। बिहार से झारखंड, झारखंड से छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ से मध्य प्रदेश, ये चार राज्य हैं जो कि सोनभद्र को टच करते हैं। अब देखिए यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्टली एग्जाम में पूछा गया था आपके बारह सौ बासठ वाले एग्जाम में, यानी Junior Assistant बारह सौ बासठ के पूछा था डायरेक्ट कि नगर निगम वाले जो है नगर जो है उत्तर प्रदेश में कितने हैं, तो वर्तमान वर्तमान में उत्तर प्रदेश में कुल सत्रह नगर निगम है। कितने हैं? सत्रह नगर निगम है। ये आपके सत्रह निगम निगम जो है, एक बार इसका लिस्ट देख लीजिए, क्योंकि पूछ लेगा इनमें से कौन सा जिला नगर निगम में शामिल नहीं है।
तो चलिए यहाँ पर भी इसका अलग से ट्रिक लेके आएंगे नेक्स्ट पार्ट में, जो संक्षिप्त परिचय का जो इसके बाद एक वीडियो और आएगी जिसमें जो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बन गए हैं उसको हम कवर करवा देंगे, ताकि आपका यूपी स्पेशल में आराम से 20 में 18 क्वेश्चन सही हो जाए। ये इतना आप कर लेते हैं, 18 क्वेश्चन सही हो जाएगा, विश्वास रखिए। चलिए लखनऊ है, प्रयागराज है, आगरा, मेरठ, गाजियाबाद, वाराणसी, बरेली, कानपुर नगर और गोरखपुर, झांसी, मुरादाबाद, अलीगढ़, सहारनपुर, औरैया, सॉरी अयोध्या, फिरोजाबाद, मथुरा, शाहजहांपुर। ये आपका सत्रहवां जिला शाहजहांपुर था जो नगर निगम में शामिल हुआ था। तो सत्रह जिले हैं जो कि नगर निगम में है और यहाँ से क्वेश्चन पिछली बार बना था। बस इस वीडियो को एक से दो बार देख लीजिएगा, गारंटी है इससे बाहर एक भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, इसके पहले जो हमने तीन वीडियो अपलोड किया उसको आप देख लीजिए, वहाँ से एक से दो नंबर कंफर्म हो जाएगा। उसी प्रकार संक्षिप्त परिचय का दो वीडियो आएगा, इसको भी देख लीजिए। तो बहुत लिमिटेड वीडियो आएंगे, केवल और केवल तीस से पैंतीस वीडियो, और इसमें आपका UP जीके पूरा कंप्लीट हो जाएगा। चलिए उत्तर प्रदेश का चिन्ह और राजधानी से जो प्रश्न बनते हैं इसको भी देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश, देखिए प्रदेश का नाम 1836 में क्या रखा गया था, उत्तर पश्चिमी प्रांत। 1877 में क्या था, 1877 में उत्तर पश्चिम आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत। ठीक है, और यहाँ पर अवध प्रांत, और उन यहाँ पर संयुक्त प्रांत आगरा एवं अवध का उन्नीस सौ सैंतीस, अरे सॉरी यहाँ पर 1902, संयुक्त प्रांत 1937। और यहाँ पर देखिए जनवरी चौबीस जनवरी दो हज़ार चौबीस जनवरी 1950 से आपका उत्तर प्रदेश के रूप में जाना जाने लगा। ठीक है, देखिए ऊपर था यहाँ पर 1836 में उत्तर पश्चिम प्रांत और संयुक्त, देखिए उत्तर पश्चिम आगरा का संयुक्त प्रांत 1877 में, ठीक है, ऊपर नीचे हो गया है। ठीक है, इसको देख लीजिएगा 1902 में संयुक्त प्रांत आगरा एवं अवध। और यहाँ पर देखिए अगर संयुक्त प्रांत के नाम से कब जाना गया, संयुक्त प्रांत के नाम से 1937 में जाना गया। और उत्तर प्रदेश के रूप में कब से जाना जा रहा है, चौबीस जनवरी 1950, इसीलिए 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश दिवस मनाया जाता है। चलिए यहाँ पर प्रदेश में राजधानी की बात करें तो देखिए प्रदेश की राजधानी कहाँ है, उत्तर प्रदेश की राजधानी वर्तमान में लखनऊ है। आगरा कब से कब थी, 1836 से 1858 तक आगरा थी। प्रयागराज कब थी, 1858 से 1921। अब देखिए आंशिक रूप से लखनऊ कब बनी, 1921 से 35 में आंशिक रूप से राजधानी लखनऊ बनी थी। लेकिन पूर्णतः उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ कब बनी, 1935 में। ये सभी फैक्ट्स याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं और यह लास्ट फैक्ट है आपका कि राज्य का विभाजन, और उत्तर प्रदेश राज्य के विभाजन की बात करें तो उत्तर प्रदेश राज्य का विभाजन कब हुआ, तो 9 नवंबर सन 2000 को उत्तर प्रदेश राज्य का विभाजन होकर उत्तराखंड बना, ठीक है, उत्तराखंड बना। तो यहाँ से फ्रेंड्स हमने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को कवर किया। सभी फैक्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए एक एक फैक्ट्स याद रखिएगा और यहाँ से आपको क्वेश्चन डायरेक्टली एग्जाम में देखने को मिलने वाले हैं, इसलिए आप एक एक फैक्ट्स याद रखिएगा। तो इसका पहला पार्ट था, इसके नेक्स्ट पार्ट में कुछ क्वेश्चन और बचे हुए हैं, इसको हम कवर करवा देंगे ताकि यहाँ से आपका एक भी क्वेश्चन गलत ना हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये रही वीडियो, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए।